अस्सलाम वालेकुम hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ किटकैट शेक की रेसिपी। तो बहुत ही yummy बनती है ये, बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं इसको बनाना। तो ये मैंने छः किटकैट ले ली थी, तो एक किटकैट को मैंने रख लिया था और बाकी की मैंने तोड़ ली थी। इसको हमको मिक्सी में तोड़ के डालना है कुछ इस तरीके से। तो क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर लेना। मैंने दो गिलास के करीब बनाया था। अगर क्वांटिटी आप कम कर रहे हो तो कम किटकैट ले लेना, या अगर ज़्यादा करनी है तो ज़्यादा किटकैट ले लेना। और ये मेरे, मैंने ली थी जो दस वाली ली थी। अगर बड़ी वाली ले रहे हैं तो थोड़ी बड़ी रहती है तो क्वांटिटी आपको कम लगेगी। तो ये मैंने मिक्सी के जार में ले लिया था और उसके बाद एक गिलास दूध लिया है। पहले मैं थोड़ा सा दूध डाल के इसको पीसूँगी, उसके बाद ही बाकी का दूध डालूँगी। उसके बाद मैंने इसमें एक चम्मच के करीब शक्कर डाली है। शक्कर आप, आपको अगर नहीं पसंद है या डायबिटीज़ पेशेंट के लिए बना रहे हो तो शक्कर का यूज़ मत कीजिएगा, या बच्चों को दे रहे हो तो भी शक्कर आपको अगर नहीं डालना है तो मत डालिएगा। जो हमने किटकैट ली है वो थोड़ी सी मीठी रहती है, लेकिन और उसको थोड़ा मीठा करने के लिए मैंने इसमें शक्कर का यूज़ किया है। शक्कर की जगह शहद भी डाल सकते हो आप। उसके बाद मैंने चॉकलेट सिरप डाला है और एक चम्मच के करीब चॉकलेट सिरप डाला था। और ये देख लिए, देखिए मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है। उसके बाद हम ग्लास को कुछ डेकोरेट करेंगे। तो ये मैंने चॉकलेट सिरप लिया है और ये मेरे पास कुछ डेकोरेट के लिए था, वो यूज़ कर लिया है मैंने। तो ये आपको कोई भी केक शॉप की जो सामान मिलते हैं वहाँ से आप ले सकते हो ये डेकोरेट के लिए, या तो आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से मैंने डिप कर लिया था और चॉकलेट सिरप ग्लास से, चम्मच से इस तरीके से लगा दिया है ताकि दिखने में अच्छा लगेगा, तो बच्चे भी इसको शौक़ से पियेंगे। और ये जो स्प्रिंकल है वो मैंने इसके ऊपर ऐसे कुछ डाल दिए थे डेकोरेट करने के लिए। तो ये आप ऑनलाइन भी ऑर्डर करके मंगा सकते हो। तो मैंने डाल दिया है, देखिए कुछ इस तरीके से। तो आप भी ऐसे डेकोरेट करके बच्चों को दीजिएगा तो बच्चों को बहुत पसंद आएगा। और उसके बाद जो शेक बनाया था मैंने वो ग्लास में डाल दूँगी मैं। तो उसके बाद मैंने ऊपर से इसमें व्हिप क्रीम को, व्हिप क्रीम से डेकोरेट किया था। आपके पास अगर आइसक्रीम हो तो आप आइसक्रीम भी डाल के सर्व कर लेना। इससे क्या होगा, टेस्ट इसका कुछ अच्छा सा लगेगा और भी ज़्यादा। ये देखिए मैंने डाल दिया है और व्हिप क्रीम से ऊपर से थोड़ा सा डेकोरेट कर लिया था। आप इसकी जगह फ्रेश क्रीम या तो वनीला आइसक्रीम या चॉकलेट आइसक्रीम भी डाल के भी सर्व कर सकते हो। और एक मैंने जो kitkat रख ली थी, उसको कट करके लगा दिया है। देखिए कितना ब्यूटीफुल सा लग रहा है तो सबको ही पसंद आएगा ये। कुछ इस तरीके से आप भी बनाइएगा और ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching, keep supporting.